Hi guys, welcome back to my vlog. और ये वाला व्लॉग जो है, जो मैंने सिक्योरिटी और फीचर्स वाला जो व्लॉग बनाया था, जो क्या कहते हैं आपके बॉडी की क्वालिटी के मतलब build quality के बारे में बताया था और जो सिक्योरिटी फीचर्स के बारे में बताया था, उसी का ये सेकंड पार्ट है। तो अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो उसकी लिंक यहाँ पर है, आप उसको जाकर देख सकते हैं। और सेकंड पार्ट इस वाली वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वाली वीडियो में एयरबैग्स। अब फोर्ड की तरफ से क्या है कि पहले जो गाड़ियाँ आती थी, सब सबकी मैं पूरे मार्केट की बात कर रहा हूँ इंडिया की, तो सब में क्या होता था कि एक एक एयरबैग दे देते थे या एक भी नहीं देते थे, बहुत सी कंपनियां ऐसी होती। लेकिन फोर्ड ने क्या किया है, हमेशा से अपने बेस मॉडल में भी दो एयरबैग्स हमेशा से दिए हैं और जो top model में है वो भी 6 एयरबैग्स दिए हैं। बहुत सी गाड़ियों में अभी भी क्या है कि आपके top model जो है ना उनमें भी 6 एयरबैग्स नहीं है, 4 एयरबैग्स हैं। तो 6 एयरबैग्स की प्लेसमेंट क्या है वो बता देता हूँ, उसका फ़ायदा क्या है और कैसे वो उनका फंक्शन है वो सब बताता हूँ। तो सबसे पहले तो एयरबैग एक तो ये हो गया आपका को पैसेंजर साइड के लिए, ये वाला एयरबैग हो गया, और दूसरा एयरबैग होता है इसमें, ये हो गया आपका ड्राइवर साइड के लिए। और अगर इधर की बात करूँ, ये आपको दिख रहा हो साइन, ये है आपका लेफ्ट साइड में कर्टन एयरबैग्स के लिए है, लेफ्ट साइड के लिए। और राइट वाली साइड के लिए भी बात कर लेते हैं, ये आपका ये लग रहा। और सीट बेल्ट इसमें सीट में भी जो है यहाँ पर आपका होगा, मैं दिखा देता हूँ, निकल के दिखाता हूँ एक्चुअल में, ऐसे पता नहीं चलेगा। तो ये आपको देख रहे होंगे, ये एयरबैग का लग रहा है इसमें, इस वाली सीट में इधर की तरफ लग रहा है और उस वाली सीट में उधर की तरफ लग रहा है। तो अब इससे क्या है कि अब हमारी गाड़ी जो है, आगे से हमारी गाड़ी का एक्सीडेंट होता है, भगवान करे नहीं होना चाहिए, अगर हमारी गाड़ी का एक्सीडेंट आगे की तरफ से होता है तो क्या होगा कि मेरे सिर्फ आगे वाले एयरबैग नहीं खुलेंगे, सारे एयरबैग खुलेंगे, 6 के 6। अब 6 एयरबैग्स क्या है कि कर्टेंस वाले तो हो गए पूरे, जो शीशे को कवर कर देते, दोनों शीशों को कवर कर देते, एक तो वो हो गए। और जो ये सीट वाला बताया वो क्या होता है, यहाँ पर खुलता है, अपने शोल्डर के लिए खुलता है इधर की तरफ, सीट बेल्ट सीट में से निकलेगा और यहाँ पे सीट बेल्ट के आसपास खुलेगा वो जाके, तो वो शोल्डर को कवर करता है। अब उसका क्या फंक्शन है, एक्सीडेंट हमारा साइड से हुआ, मान लीजिए इधर से एक्सीडेंट हुआ या फिर हमारा एक्सीडेंट इधर से हुआ, क्रॉस एक्सीडेंट हो रहा है हमारा, तो उसमें क्या है कि ये वाले भी खुलेंगे, उसमें भी 6 एयरबैग्स ही खुलेंगे आपके, लेकिन उसमें अगर चोट हमारी इधर से लगेगी तो ये वाला एयरबैग हमें बचाएगा और कर्टेन एयरबैग हमारे बचाएंगे, हमें कोई चोट लगने से शीशे वीशे फूट जाते हैं उन सब चीज़ों से कर्टेन एयरबैग बचाएंगे। और हमारा जो शोल्डर है, शोल्डर में कोई इंजरी ना आए तो वो हमारा वो सेफ्टी के लिए हो गया। तो 6 एयरबैग्स का तो ये हो गया सिस्टम। अब दूसरी बात करते हैं, अब गाड़ी हमने चला के लाए कहीं से, हम हमें गाड़ी या फिर ट्रैफिक सिग्नल पे या फिर हमने गाड़ी कहीं पे घर पे आ गए, हमने गाड़ी कर दी बंद, या फिर किसी भी जगह हमें गाड़ी करनी पड़ गई बंद, तो उसके बाद क्या होता है, बहुत सी गाड़ियों में होता है गाड़ी हमने इग्निशन भी ऑफ कर दिया तो हमारे जो सारे लॉक्स हैं ना, डोर जो हैं वो अनलॉक हो जाते हैं। अब इसमें सेलेक्ट करने के लिए भी है कि आपके डोर्स जो हैं अनलॉक होने चाहिए, लॉक होने चाहिए, आगे के डोर अनलॉक होने चाहिए या पीछे के भी होने चाहिए या फिर सब होने चाहिए अनलॉक। अब मैं ये वाले फ़ंक्शन दिए गए हैं इसमें लॉक, डोर को लॉक करने के लिए। अब ये लॉक हो गए, अब ये अनलॉक हो गए। अब अगर मैं इंजन का इग्निशन ऑफ़ कर देता हूँ तो ये अपने आप से अनलॉक नहीं होंगे, लॉक ही रहेंगे। जब तक मैं इन्हें अनलॉक नहीं करता हूँ तब तक ये लॉक ही रहेंगे। और ये भी नहीं है कि मैं इसे अनलॉक करूँगा तभी जाके मेरा गेट खुलेगा, मैं इसे लॉक भी रख सकता हूँ। आगे वाला गेट जो है मेरा ऐसे भी खुल सकता है डायरेक्ट। पीछे वाले गेट जब भी खुलेंगे जब मैं इसे अनलॉक कर दूंगा। ये लॉक है मेरा, अगर मैं इसे अनलॉक कर दूंगा पीछे वाले गेट अंदर से जब भी खुल सकते हैं जब मैं इसे अनलॉक कर दूंगा, और बाहर से भी। और चाइल्ड सेफ्टी भी होती है पीछे वाले डोर्स में, वो आप उसे एक्टिवेट कर सकते हैं। डोर्स के पास में होता है वो, मैं आपको शो कर दूंगा अभी। तो उसे आप ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। डोर्स अंदर से खुलेंगे ही नहीं, चाहे आप आगे से लॉक कर दीजिए चाहे अनलॉक कर दीजिए, डोर खुलेंगे ही नहीं। तो ये वाला फीचर भी मुझे एक अच्छा लगा जो कि हाँ वर्क करता है। अगर हम गाड़ी को बंद कर दें कोई बाहर से खोलेगा नहीं, अपने आप अनलॉक नहीं होती है गाड़ी, लॉक रहती है आपकी, आपके हाथों में। आप गाड़ी को लॉक करना चाहते हैं, अनलॉक करना चाहते हैं। अब गाड़ी हम आगे चलाते हैं तो उसे रिवर्स भी करते हैं। अब रिवर्स में हेल्प करते हैं हमारे, एक तो कैमरा हेल्प करता है, रिवर्स parking camera जिसे कह देते हैं, और दूसरा होता है रिवर्स parking sensor. अगर आपकी गाड़ी में पीछे रिवर्स पार्किंग सेंसर्स हैं और कैमरा है तो उसका क्या रोल होता है कि सेंसर्स तो ये काम करते हैं, ये, ये मेजर करते हैं जो हमारी गाड़ी के पीछे कोई भी व्यक्ति है या कोई भी ऑब्जेक्ट है वो कितनी दूरी पर है, उस हिसाब से इसकी जो बीप्स होती हैं वो जो है कम ज़्यादा होती हैं, वो चेंज होती रहती हैं। अगर ज़्यादा पास हो जाता है तो बीप कंटिन्यूस बजती है, अगर दूर है तो वो गैप ले लेके जो है उसकी बजती है बीप जो है। और अगर हम बात करते हैं कैमरे की, क्योंकि कैमरा भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि कभी-कभी सेंसर्स जो है वो चीज़ कैप्चर नहीं कर पाते हैं जो हल्की बहुत चीज़ होती है, जैसे कोई डंडी निकली हुई है पतली सी, वो सेंसर्स की रेंज में नहीं आ रही है, तो वहाँ पर हमारा जो है कैमरा जो है हेल्प कर देता है। तो कैमरा कैसे वर्क करता है, अब हमने जो है गाड़ी का लगाया reverse gear, gear reverse gear लगाते ही जो है हमें ये वाली स्क्रीन जो है हमारे उस पर दिख जाएगी। और अगर मैं इसे अपने स्टीयरिंग को लेफ़्ट राइट करूं, उसके लिए गाड़ी स्टार्ट कर लेता हूं मैं। गाड़ी मैंने स्टार्ट कर लिया और अगर मैं स्टीयरिंग को लेफ़्ट राइट करूंगा तो आप अगर देख पा रहे हो अच्छे से तो इसमें एक वाइट कलर की लाइंस हैं, ये देखिए लेफ़्ट राइट हो रही हैं। मेरे स्टीयरिंग को मूव करने के हिसाब से मैं लेफ़्ट कर रहा हूँ तो वो लेफ़्ट को जा रही हैं, और अगर मैं राइट करता हूँ तो वो राइट जा रही हैं। इन्हें कहते हैं गाइडलाइंस, एडेप्टिव गाइडलाइंस है। तो ये क्या शो करेंगी कि मैं जितना स्टीयरिंग अपना जो है मूव कर रहा हूँ, कितना स्टीयरिंग मैं मोड़ रहा हूँ अपना, उस हिसाब से पीछे वाले टायर्स मेरे किस जगह पर जाएंगे। मैंने अगर स्टीयरिंग अपना थोड़ा सा घुमाया है तो मेरी गाड़ी पीछे किस जगह पर जाएगी, उस उतने स्टीयरिंग को घुमाने पर, ज़्यादा घुमाया तो किस जगह पर जाएगी। तो ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, गाइडलाइंस जो होती हैं ये बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं। और इससे भी इसमें रेड कलर की भी लाइन होती है, ग्रीन भी लाइन होती है, येलो लाइन होती है, वो भी हमें बताती थी कि हम किसी ऑब्जेक्ट से कितनी दूर हैं।
तो ये तो हो गया हमारा कैमरा और रिवर्स parking sensors की बात हो गई। और अगली बात आती है हमारी, अब गाड़ी हम चला कर लाए, गाड़ी घर पे ला के रिवर्स विवर्स में करके या फिर किसी भी जगह पर हम मार्केट गए, हमने गाड़ी कर दी बंद, या फिर गाड़ी बंद नहीं करी हमने, हम भूल गए किसी वजह से गाड़ी को बंद करना, गाड़ी है हमारी स्टार्ट और हम चले गए डोर को खोल के और हमने बंद कर दिया डोर। तो सबसे पहले तो अगर हमने इंजन ऑन है या फिर इग्निशन भी ऑन है गाड़ी का, तो हमारी जो गाड़ी है वो दो बार हॉर्न जो है बीप करेगी, बीप बीप ऐसे करके, जो भी आपका हॉर्न होगा उस हिसाब से दो बार आपकी गाड़ी हॉर्न को बजाएगी। तो उससे हमें पता लग जाना चाहिए कि हमारी गाड़ी जो है ऑन रह गई है, इग्निशन ऑन है या फिर गाड़ी का इंजन भी ऑन है, तो उसे जाके आप बंद कर दीजिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ खाली गाड़ी में अंदर ही बीप्स आ रही हैं, हॉर्न बजेगा आपका दो बार। अगर आपने ड्राइवर साइड डोर खोल के बंद कर दिया है अपना, तो वो हॉर्न बजना ही बजना है अगर आपकी इग्निशन ऑन है और इंजन भी ऑन है, दोनों में से कोई भी चीज़ है तो वो है ही। लेकिन आप फिर भी आपका हॉर्न मान लीजिए किसी वजह से ख़राब हो जाता है और जो है आप भूल जाते हैं किसी भी वजह से, वैसे बहुत ऐसा रेयर होता है, लेकिन किसी वजह से आप भूल जाते हैं, तो आपका जो इंजन है वो पाँच मिनट बाद बंद हो जाता है। वो ऑटो इंजन वाला फीचर है, ऑटो इंजन ऑन या ऑफ वाला। तो अगर आप उस फीचर को ऑन रखेंगे तो पाँच मिनट बाद आपका इंजन आइडलिंग पर, मतलब खड़ी है गाड़ी स्टार्ट है, तो पाँच मिनट बाद जो है इंजन जो है अपने आप शट डाउन हो जाएगा, शट ऑफ हो जाएगा। और अगर हम किसी ट्रैफिक लाइट पर खड़े हैं, बहुत बड़ा जाम लग गया, हमारी गाड़ी स्टार्ट है, हमने ब्रेक जो है अपने प्रेस किए हुए हैं, जो हमारे पैरों वाले ब्रेक होते हैं वो हमने प्रेस किए हुए हैं, और पाँच मिनट हो गए प्रेस करते करते उन्हें, और हमारी गाड़ी अभी भी स्टार्ट है, तो गाड़ी अपने आप कट ऑफ हो जाएगी, शट डाउन हो जाएगी, इंजन जो है वो भी बंद हो जाएगा। तो उससे आपके दो फ़ायदे हो गए, एक तो आपकी एनर्जी भी बच गई, फ्यूल बच गया आपका, और जो इंजन बिना बात के चल रहा था वो बंद हो गया आपका, वेयर टेयर कम होगा। और तीसरी बात पॉल्यूशन, पॉल्यूशन तो बचना है ही आपका। तो ये भी एक अच्छा फीचर हो गया auto engine off वाला। अब बात कर लेते हैं सबसे बड़ा फीचर जो है, जिसमें टाइम लगना था मुझे, जो मैंने फर्स्ट वीडियो में भी आपको बताया था, वो है seatbelt pretensioner और load limiter. अब क्या होता है, ये सीट बेल्ट्स हैं मेरी, ये मैंने अपनी लगा ली, मान लीजिए सीट बेल्ट लगा ली, अब ब्रेक लगाए हमने गाड़ी में, सडन ब्रेक लगाने पड़ गए, तो ये क्या होता है एकदम से जो है लॉक हो जाती हैं। जैसे आप देख रहे हो अभी तो ये लूज़ हैं देखिए, और अगर जैसे ही एकदम से ब्रेक लगाएंगे तो ये ऐसे करके झटका लगता है और ये सीट बेल्ट हो जाती है टाइट। अब ये लॉक हो चुकी है, अब मैं आगे नहीं हिल सकता अगर मैंने सीट बेल्ट लगाई हुई है तो। लेकिन अगर हमारी गाड़ी चल रही है सौ की स्पीड पे, एक सौ दस की स्पीड पे, एक सौ बीस की स्पीड पे, मतलब हमारी गाड़ी की स्पीड जो है ज़्यादा है, और एकदम से ब्रेक लगाते हैं तो ये तो टाइट हो जाएगी, हमारी बॉडी एकदम से रुक जाएगी। लेकिन इनर्शिया के हिसाब से हमारी बॉडी को अभी भी चलने का मन कर रहा है, क्योंकि हमारी बॉडी को लग रहा है कि हम मूव ही करते रहेंगे। लेकिन अब लग गया ब्रेक तो हमें सडन झटका लगेगा। जैसे आप देख पा रहे हो इसे एकदम से झटका लग रहा है इसमें तो ऐसे हमारी बॉडी एकदम से रुक जाएगी। अब उस चीज़ से हमें क्या हो सकता है कि हमारी जो रिब्स हैं, इनमें चोट आ सकती है, इंटरनल ब्लीडिंग भी हो सकती है, एकदम से रुकेगी कोई चीज़। तो जैसे हमारी गाड़ी ठुक जाती है एकदम से तो गाड़ी में जो है डैमेज हो जाता है। ऐसी हमारी ये समझिए बॉडी जो हमारी सीट बेल्ट से ठुक गई तो हम आगे टकराने से तो बच गए स्टेयरिंग में, लेकिन हमारी बॉडी यहाँ पर तो ठुक गई ना, यहाँ पे तो रुक गई। सौ की स्पीड है, एक सौ दस की स्पीड है, कितनी भी स्पीड है उसमें रुक गई, लेकिन इंटरनल चोट लगने के चांसेस हैं। अब उस चांस को कम करने के लिए इसमें एक फीचर आता है load limiter. Load limiter क्या वर्क करता है कि सीट बेल्ट टाइट होने के बाद में फ्रैक्शंस ऑफ सेकंड के लिए सीट बेल्ट को दोबारा से लूज कर देता है, तो हम हल्के से आगे को शिफ्ट हो जाते हैं और वो फिर से टाइट कर देता है। तो वहाँ पे हमें जो इंजरी होने के ज़्यादा चांसेस थे वो चांसेस कम हो जाते हैं, और जो हमारा आगे वाला ये क्या कहते हैं एयर बैग है वो खुलेगा और हम आराम से लैंड कर पाएंगे एयर बैग पे। तो वो load limiter है तभी हमारा पॉसिबल है। अगर हम सीट बेल्ट नहीं लगाएंगे तो हमारा एयर बैग होने का भी कोई फ़ायदा नहीं है। एयर बैग आपका खुलेगा उससे पहले आप टकरा चुके होंगे स्टीयरिंग में, और जब एयर बैग एक तो टकराने से आपकी चोट लग गई यहाँ पर कहीं भी किसी भी जगह पर, दूसरा जब एयर बैग खुलेगा तो बहुत ज़्यादा वो स्पीड से खुलते हैं, बहुत ज़्यादा उनमें आ, क्या कहेंगे फ्रैक्शंस ऑफ सेकेंड में एकदम से हवा भरती है ना उसमें, तो वो एक स्पीड से भरती है, और वो चीज़ हमारे अगर मुंह पे लगे सोचिए तो कितनी ज़ोर से लगेगी। जैसे आपके मुंह पे कोई बैलून फट गया हो उस तरीके से आपके एक तो लग गई चोट स्टेयरिंग में टकरा गए, दूसरा बैलून भी आपका फूट गया यहाँ पर आपके मुंह पे खुल गया, तो डबल चोट लग गया आपको। तो उसे बचाने के लिए सीट बेल्ट तो हमेशा पहनिए ही, और अच्छी बात यह है seatbelt pretensioner भी है आपकी गाड़ी में और load limiter भी है। तो ये हो गया हमारा सीट बेल्ट को लेके और एयरबैग्स को लेके और load limiter को लेके बात हो गई। अब सीट बेल्ट की वार्निंग्स मैंने आपको बताई थी, वार्निंग्स आती है, नहीं भी बताई तो वार्निंग्स दिखाता। अगर मैं सीट बेल्ट नहीं लगाऊंगा तो इसमें जो है आवाज़ बीप आने लगेगी, टू टू करके, जो भी है अलग अलग गाड़ी की अलग अलग बीप हो सकती है, तो उस हिसाब से आवाज़ आएगी। अब बहुत सी गाड़ियों में क्या है कि सिर्फ खाली ड्राइवर साइड सीट बेल्ट के लिए ही जो है बीप आती है। अब इसमें क्या है, अब नई नई गाड़ियाँ आ रही हैं उनमें सब में है ज़्यादातर, इसमें क्या है ड्राइवर को ड्राइवर साइड जो है उसके लिए भी सीट बेल्ट रिमाइंडर है। अगर आप उसे नहीं लगाएंगे, ड्राइवर साइड सीट लगाएंगे तो बेल बजे बीप बजेगी, अगर उसे लगा के रखते हैं ड्राइवर साइड नहीं बजाएं लगाएंगे तो भी आपकी बीप बजेगी। अब ये कैसे पता चलेगा गाड़ी को कि वहाँ पे कोई बैठा है? ऐसा भी तो हो सकता है कोई बैठा नहीं है फिर भी बज रही है। तो उसके लिए एक फंक्शन और दिया गया है, वो मैं बता देता हूँ आपको। ये इस सीट पर जब भी कोई बैठेगा तो उसका कोई वजन होगा, तो 10 किलो मिनिमम वजन होता है। अगर 10 किलो से ऊपर का कोई भी इंसान या फिर कुछ भी चीज़ रखी है हमारी इस सीट पर, तो इसमें एक वेट नापने के लिए सेंसर लगा हुआ है, इसे सीट के अंदर ही मिलेगा आपको, काटेंगे तो काटिएगा नहीं, उसके अंदर होता है। नीचे से मैं आपको वायर दिखा दूंगा उसका।
वो क्या होता है, जैसे आप इस पर 10 किलो से ऊपर का वजन डालेंगे तो गाड़ी को पता लग जाएगा कि यहाँ पर कोई इंसान बैठा है, तो इसके सीट बेल्ट वार्निंग इसकी एक्टिवेट हो जाएगी और एयर बैग भी एक्टिवेट हो जाएगा उधर वाला। उसकी लाइट उसकी लाइट आपको इधर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में भी दिख जाएगी। अगर कोई बैठा है तो रेड हो जाएगा सीट बेल्ट रिमाइंडर, अगर कोई बैठा नहीं है तो सिर्फ खाली ड्राइवर साइड के लिए ही रेड होगा। और मैं बता देता हूँ इसमें सेंसर किधर लगा हुआ है लेफ्ट वाली सीट में। तो ये हमारी को ड्राइवर साइड वाली सीट है और इसके नीचे अगर आप सेंसर देखेंगे तो मैं देख देख पा रहे हो आप अगर, तो ये वायर निकला हुआ है एक, ये ये वायर उसी के लिए जा रहा है जो सेंसर मैंने अभी आपको बताया था, जो यहाँ पर इसके सीट में लगा हुआ होता है, जो पता करता है कि यहाँ पर कोई बैठा है या नहीं बैठा है। उस हिसाब से जो है आपका सीट बेल्ट रिमाइंडर जो है ऑन या ऑफ हो जाता है। तो ये तो हो गई हमारा सीट बेल्ट रिमाइंडर की बात हो गई, सीट बेल्ट की बात हो गई, एयरबैग्स की बात हो गई। अब एक दो फीचर और बचते हैं, वो भी मैं बताता हूँ, ज़रा पढ़ लूँ ज़रा, मैं मैं भी भूल गया। अब बात आती है रात में। रात में भी कुछ ऐसे फीचर्स होने चाहिए ना हमारी गाड़ी में जो कि हमें रात में भी हेल्प करें, जो स्पेशली रात के लिए ही बने हो। अब क्या है, हम रात में अपनी गाड़ी की हेडलाइट यूज़ करते हैं। ये वाली हेडलाइट क्या है, आप ऑटो हेडलाइट्स हैं, तो इसमें एक फ़ीचर आता है headlamps delay का। तो उसमें क्या है, आप अंदर से सेट कर सकते हैं ट्वेंटी सेकेंड और एग्जैक्टली मुझे नहीं पता, उसमें शायद वन ट्वेंटी सेकेंड का भी ऑप्शन है, तो दो तीन ऑप्शन है, वो आप उनमें से सेट कर सकते हैं। अगर आपने गाड़ी अपनी बंद कर दी और आपकी जो है बंद करके आप चले गए, उसके बाद आपकी गाड़ी में जितने आप सेकंड आपने सेट किए हुए हैं उतने सेकंड बाद आपकी लाइट जो है अपने आप ऑफ हो जाएगी। और ऑटो हेडलाइट्स का फीचर एक ये भी अच्छा है कि आपकी रात हो जाएगी तो अपने आप जल जाएगी, आपको जलाने की ज़रूरत नहीं है। और headlamps delay वाला मैंने बता ही दिया, अपने आप ऑफ हो जाएंगी लाइट 20 सेकंड बाद या फिर जितने भी सेकंड का आपने उसमें सेट किया हुआ है, एमआईडी में से आप जाके सेट कर सकते हैं। लाइट अपने आप गाड़ी बंद करने के बाद जली रहेंगी 20 सेकंड तक। मैंने 20 सेकंड सेट किया हुआ है, 20 सेकंड तक चली रहेंगी गाड़ी की सारी लाइट्स, ये लाइट्स और पडल लैम्प भी, और उसके बाद में बंद हो जाएंगी अपने आप। अब सिक्योरिटी की बात कर ही रहे हैं तो कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है हम गाड़ी को बिना लॉक करे चले गए, गाड़ी से उतरे बिना लॉक करे चले गए, और हमें घर में जाके याद आ रही है गाड़ी हमारी खड़ी है 100 मीटर 200 मीटर दूर, हमें जाने के बाद याद आया कि भाई गाड़ी तो शायद हमारी लॉक है अनलॉक है, हमें ध्यान नहीं है, लॉक भी है तो भी ध्यान नहीं है, अनलॉक भी है तो भी ध्यान नहीं है। उसके लिए ford pass जो ऐप आती है, आप उसमें जाके अपनी गाड़ी को रिमोटली लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। अनलॉक रह गई है तो वहाँ पर आप जाके लॉक कर दीजिए, आपकी गाड़ी लॉक होगी तो भी दोबारा लॉक हो जाएगी, अनलॉक होगी तो भी दोबारा से लॉक हो जाएगी। तो ये ford pass से आप ये भी कर सकते हैं। बाकी एक कन्वीनियंट फीचर ये भी लगता है मुझे सिक्योरिटी के हिसाब से कि आपको जो इसकी जो स्मार्ट की आती है ना, उसको आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है अपनी पॉकेट में से, पॉकेट में ही रखने दीजिए। बहुत सी गाड़ियों में क्या होता है, निकालिए अनलॉक कीजिए, या फिर बंद करने के लिए तो लॉक करना ही पड़ेगा बटन से, इसके जो बटन्स होते हैं। इसमें क्या है, आप सिंपली पॉकेट में रखिए हमेशा, यहाँ पे ग्रैब करिए, अनलॉक हो जाएगी आपकी गाड़ी। और आप गाड़ी को बंद करना चाहते हैं तो सिर्फ यहाँ पे टच कर दीजिए, आपकी गाड़ी लॉक हो जाएगी। तो ये वाला फीचर भी सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए, आपको सेफ्टी पर्पज़ के लिए भी हेल्प करेगा। आपकी की आपसे कभी मिस होने के चांसेस नहीं रहेंगे, गाड़ी में भूलने के चांसेस नहीं रहेंगे, या फिर कहीं गए वहाँ पे भूलने के चांसेस नहीं रहेंगे। घर से निकलिए तो सिंपली पॉकेट में रख लीजिए अपनी की को, और जब घर वापस आए तभी निकालिए, उससे पहले निकालने की ज़रूरत एक सेकंड के लिए भी ज़रूरत है नहीं बिल्कुल भी। तो मेरी तरफ से मैंने जहाँ तक मैं समझता हूँ, मैंने जितने भी सिक्योरिटी फीचर, safety features हैं सब मैंने इसमें कवर कर दिए हैं अपनी वीडियो में। अगर उसके बाद भी कोई रह गया हो तो आप कमेंट्स में डाल दीजिएगा। और एक फ़ीचर ऐसा है जिसका नाम है स्विचेस इनहिबिट, उसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा किसी को भी पता हो जो भी देख रहा है मेरी वीडियो को, तो वो कमेंट्स में मुझे बता दे स्विचेस इनहिबिट क्या है। मैंने उसके बारे में पढ़ा, मुझे फिर भी समझ नहीं आया। फिर भी अगर आप लोगों को समझ में आता है, जिसको भी पता है स्विचेस इनहिबिट के बारे में, वो अंदर एमआईडी से ऑन ऑफ हो जाता है, तो उसका फंक्शन क्या है वो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइए। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, घर में रहिए, कोरोना हो रहा है, मास्क लगाइए जब भी बाहर जा रहे हैं, और पीस तो बना के रखिए यार, लड़ाई वड़ाई में कुछ नहीं रखा है, और प्यार करिए सबको, मम्मी पापा से प्यार से बात कीजिए, ऊँचे आवाज़ में बात नहीं करिए। और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।